हेलो फ्रेंड्स, APNA HINDUSTAN NEWS में आपका स्वागत है। पूरा पाकिस्तान टेंशन में है कि रशिया कभी हमें इस तरीके से ट्रीट नहीं करेगा जिस तरीके से वो भारत को करता है। चाहे इमरान खान पैर भी पड़ जाए पुतिन के, मगर भारत की एक हैसियत है रशिया की नज़र में। भारत सालों से रशिया का पार्टनर रहा है और हथियार भी खरीदता है और भारत बहुत बड़ी मंडी है दुनिया के लिए। इसी वजह से चाहे हम कितनी भी कोशिश कर लें, हम भारत को रिप्लेस नहीं कर सकते। यही कारण है पूरा पाकिस्तान मीडिया हाय तौबा मचा रहा है और हो रहा है कि ये यूक्रेन का मुद्दा भी उठना था। और इसके अलावा पाकिस्तान मीडिया को ये डर भी लग रहा है कि जो हमने दौरा किया है ये रशिया का, कहीं अमेरिका इससे नाराज़ नहीं होगा। इससे पता चल जाता है पाकिस्तानी मीडिया की हालत क्या है। इन्हें समझ नहीं आ रहा किस तरीके से अपने देश की पॉलिसी बनाई जाए, क्योंकि एक तरफ अमेरिका हंटर लिए खड़ा है और दूसरी तरफ इनके पास ना बिजली है, ना पानी है, ना खाने की कोई चीज़, जिसकी वजह से 24 घंटे दूसरे देशों के साथ ये संबंध बनाना चाहते हैं। अब रशिया इन्हें पता नहीं क्या देगा या नहीं देगा, मगर पाकिस्तानी ऐसे उछल रहे जैसे इनका सारा कर्ज उतरने वाला है। आइए फ्रेंड्स इस वीडियो को देखते हैं।
नाराज हो जाएगा।
हम्म।
इंडिया को देख लें, India S four hundred defence system Russia से खरीद रहा है, स्ट्रेटेजिक मुआहदे अमेरिका के साथ कर रहा है, 110 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड चाइना के साथ कर रहा है।
से कर रहे हैं।
हम जो हैं, क्या आप बताएं, हम चीन के साथ ताइवान पे नहीं है, हम चीन के साथ बीआरआई पे नहीं है, सीपेक पे नहीं है, कश्मीर पे नहीं है, इंडिया पे नहीं है, वीगर्स पे नहीं है।
ये भी देखें कि रूस के इंडिया के साथ कैसे ताल्लुकात हैं। जिस तरह से इंडिया और रूस के ताल्लुकात हैं, क्या उन ताल्लुकात में, उन मुआहदों में जो उसके उनके साथ हैं, वो पाकिस्तान के लिए कितना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है।
ठीक है, लेकिन सवाल ये है ना डॉक्टर साहब, जिसका भी सलमान साहब ने भी जिक्र किया कि क्या एक ही वक्त में भारत और पाकिस्तान दोनों रूस के दोस्त हो सकते हैं?
और रूस का जो उससे पहले सोवियत यूनियन, इन दोनों का जो नेचुरल पार्टनर इस पार्टनर इस रीजन में है वो इंडिया था और इंडिया है।
सब की टाइमिंग पे बड़ा सब लोगों ने एतराज़ किया कि जनाब दौरा ही पोस्टपोन कर देना चाहिए था जब यूक्रेन और रूस का तनाज़ा मालूम था कि बिल्कुल जंग के दहाने पर था। आपके ख्याल से दौरा मुलतवी कर देना दुरुस्त था प्राइम मिनिस्टर की तरफ से या दौरा करके अच्छा किया?
हम जो हैं, क्या आप बताएं, हम चीन के साथ ताइवान पे नहीं है, हम चीन के साथ बीआरआई पे नहीं है, सीपेक पे नहीं है, कश्मीर पे नहीं है, इंडिया पे नहीं है, वीगर्स पे नहीं है, बिल्कुल है, अफगानिस्तान पे नहीं है।
ठीक,
और इन हर मामले में हम हिंदू अमेरिका के खिलाफ हैं। तो अगर ब्लॉक्स जब बन जाएंगे, मैं आपको अभी कह रहा हूं, लिख के दे रहा हूं कि हम उनके साथ होंगे जो हमारे साथ हैं।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि इंडिया की मिसाल ले लें, हमारे पड़ोस में बैठा है, हम पता नहीं क्यों खौफजदा हो जाते हैं कि हम अगर रूस से हाथ मिलाया तो अमेरिका नाराज हो जाएगा, नाराज हो जाएगा।
हम्म।
इंडिया को देख लें, India S four hundred defence system Russia से खरीद रहा है, स्ट्रेटेजिक मुआहदे अमेरिका के साथ कर रहा है, 110 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड चाइना के साथ कर रहा है।
से कर रहे हैं।
और चाइना के साथ लड़ाई भी लड़ रहा है, तिब्बत के ऊपर भी प्रॉब्लम है, दलाई लामा को भी रख के बैठा हुआ है। ये सारे काम इंडिया करे तो इंडिया के लिए सब जायज है, और हमने अगर एक से हाथ मिला लिया तो खुद हमारे ही घर बैठे हुए लोग कह रहे हैं वो जी प्राइम मिनिस्टर क्यों चले गए, क्यों हाथ मिला दिया।
हम्म।
और भाई जब हाथ नहीं मिलाया था तो क्या एफएटीएफ जब पाबंदियां लगाई गई थी उस वक्त तो नवाज शरीफ रशिया नहीं गया था।
हम्म। हम्म। सही।
तो एफएटीएफ में जो हमें पिछले सात सालों से रगेद रहे हैं, हमारे ऊपर पाबंदियां हैं, फिर जब भी हमने अपनी आज़ादी के लिए कोई कदम उठाया, 65 बार इंडिया से लड़ी तो हमारे स्पेयर्स बंद कर दिए गए।
हम्म।
71 की जंग हुई तो 71 का बहरी बेड़ा अपना रास्ता ही ढूंढता रहा, सेवंथ फ्लीट, और अमेरिका उस वक्त यूएसएसआर और इंडिया ने मुआहदा करके हमारे मुल्क को दो लाख कर दिया।
अमेरिका ने बिल्कुल हमारे साथ कौन सा दोस्तों वाला किया, लेकिन बिल्कुल ठीक। अच्छा।
फिर
ये भी देखें कि रूस के इंडिया के साथ कैसे ताल्लुकात हैं।
हम्म।
जिस तरह से इंडिया और रूस के ताल्लुकात हैं, क्या उन ताल्लुकात में, उन मुआहदों में जो उसके उनके साथ हैं, वो पाकिस्तान के लिए कितना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। यानी बात ये है सिर्फ कि आप ज़रूर ताल्लुकात को बेहतर करें, लेकिन सारी चीज़ों को प्लस माइनस देख के चीज़ों के साथ चला जाए।
लेकिन इमरान साहब, अमेरिका के साथ हमने इतने अरसा अच्छे ताल्लुकात रखे, तो अमेरिका के तो इंडिया के साथ हमसे ज़्यादा बेहतर ताल्लुकात रहे हमेशा, फिर हम उनके साथ भी तो चले हैं।
हाँ देखिए, एक एक हाँ, उस बात समझ लें, अमेरिका ने आप जितने मर्जी अच्छे ताल्लुकात रखे अमेरिका के साथ, लेकिन अमेरिका ने कभी भी पाकिस्तान की मुश्किल में उस तरह से साथ नहीं दिया जिस तरह से चीन ने आपका साथ दिया।
हम्म। हम्म।
उसकी बुनियादी वजह यह है कि अमेरिका आपको देखता है एक मार्केट की सूरत में अपने मैं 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 आपके सवाल का जवाब भी देने लगूँ, आपके सवाल का।
हम्म। यही तो मैं कह रही हूँ कि हम रशिया के मामले में फिर ऐसा क्यों सोचें? हम्म।
यार।
यानी आपने जो एक गलती एक दफ़ा अमेरिका से के साथ कर ली, क्या ज़रूरी है कि अब दूसरी वही रूस के साथ भी की जाए?
अच्छा, तो ये गलती लग रही है आपको?
<laughs> नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि आप चीज़ें देख के अपने फ़ायदे के लिए जो चीज़ें हैं वो करें, ज़रूर करें।
तो इसमें फ़ायदा था या नहीं, यही तो मेरा सवाल है।
फ़ायदा अब तो पता लगेगा ना कि क्या है, अब तो ये
ठीक है।
यार
हालात साबित होंगे तो पता चलेगा।
हिलाली साहब, आपको क्या लग रहा है कि अगर पुतिन साहब थोड़ा रिगार्ड कर लेते मेहमान का, अगर बुला ही लिया था <laughs> तो कुछ दिन बाद
हाँ मैं
वाह वाह।
कर देते, अटैक करना था तो। <laughs> हिलाली साहब।
वाह वाह वाह।
ठीक है, लेकिन सवाल ये है ना डॉक्टर साहब, जिसका भी सलमान साहब ने भी जिक्र किया कि क्या एक ही वक्त में भारत और पाकिस्तान दोनों रूस के दोस्त हो सकते हैं?
देखिए, दोस्त बिल्कुल दोस्ती हो सकती है, क्योंकि हम आ, सोच रहे होते हैं कोल्ड वॉर के कॉन्टेक्स्ट में, आइदर और के अंदाज में, आइदर और नहीं है।
हम्म।
देखिए, साउथ एशिया के हवाले से पाकिस्तान और रूस की ताल्लुकात की तारीख जो है वो बहुत मुश्किलात का शिकार रही है, और रूस का जो उससे पहले सोवियत यूनियन, इन दोनों का जो नेचुरल पार्टनर इस पार्टनर इस रीजन में है वो इंडिया था और इंडिया है। रूस की पहली तरजीह इंडिया ही रहेगा, उसकी वजह है।
उसकी वजह क्या है? माजी को छोड़ दीजिए, मैं तो करंट बात करता हूँ आपसे।
हम्म।
करंट बात यह है कि एक तो ट्रेड और इकोनॉमिक रिलेशनशिप, जो डीप रूटेड ट्रेड और इकोनॉमिक रिलेशनशिप है वो अहम है।
हम्म।
फिर रशिया की इंडस्ट्री लगा, रशिया ने और उससे पहले सोवियत यूनियन ने इंडिया को इंडस्ट्रियलाइज करने में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है। ये वही कंट्रीब्यूशन है जो चाइना ने पाकिस्तान की डिफेंस रिलेटेड इंडस्ट्री और दूसरी इंडस्ट्री बनाने में किया है। सोवियत यूनियन के ज़माने में इंडिया की डिफेंस इंडस्ट्री को बनाने में सोवियत यूनियन का रोल था, बाद में रशिया जो है वो आ गया।
हम्म।
इस स्टेज पे एक तो इकोनॉमिक रिलेशंस हैं उनके, ट्रेड है, डिफेंस इक्विपमेंट है। अभी इंडिया ने एक एयर डिफेंस सिस्टम उनसे एस फोर ज़ीरो ज़ीरो उनसे हासिल किया है।
ठीक।
दूसरा ये था कि हमारी तारीख़ ऐसी है उसकी वजह से आप कोई बड़ी चीज़ नहीं कर सकते।
हम्म।
देखिए, दो चीज़ें आप जहन में रखिए।
हाँ।
एक तो ये है कि आपका तीन साल से एक रशिया ने एक प्रोजेक्ट ऑफ़र किया हुआ है पाइपलाइन का फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ, यानी कराची से पंजाब की तरफ, लाहौर की तरफ आने का।
कसूर तक। हम्म।
वो प्रोजेक्ट पाकिस्तान और रशिया अब तक सेटल ही नहीं कर सके, कागजी कार्रवाई चल रही है।
हम्म।
तो ये एक नालायकी है ना हमारे यहाँ कि हमने उसको प्रोसीड नहीं किया है।
एग्जैक्टली। हम्म।
अब यह है कि इस दौरे का नतीजा ये है कि उस प्रोजेक्ट को फाइनलाइज करने में आसानी इसलिए होगी कि थोड़ा सा एतमाद दोनों मुल्कों में बढ़ा है।
ठीक।
ख़ासतौर पर अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात है, उसके ऊपर इसके क्या असरात पड़ेंगे।
हम्म।
देखें, अफ़गानिस्तान से निकलने के बाद अनऑफिशियली तो ऑलरेडी हमें अमेरिका ने अबैंडन किया हुआ है। अफ़गानिस्तान के इस के अंदर जिस वक्त मसाइल पैदा हुए हुए हैं, अमेरिका यहाँ पर रहता कोई तरीके से नहीं, चूँकि अफ़गानिस्तान के अंदर हालात ठीक नहीं है तो उसको सारे का सारा वो प्रेशर हमारे ऊपर ऑलरेडी आया हुआ है। तो मेरे ख्याल में वो जो वहाँ पे हमारा ख़ासतौर पर अमेरिका के साथ ताल्लुकात हैं वो जैसे थे वही रहेंगे।
बिल्कुल।
लेकिन अब जो है हमने क्यों लिया है ये स्टेप, मेरे ख्याल में जाना बहुत ज़रूरी था। हमारी इस, इस वक्त मरियम सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, वो है एनर्जी के।
हम्म।
We are energy deficient country कि अगर यूक्रेन वाला मामला ना होता, जिस दिन प्राइम मिनिस्टर वो वहाँ पे लैंड किए हैं उस दिन ये हमला ना होता तो हमारे लिए और एक अच्छा ये इससे खबर जो मिलती।
एग्जैक्टली। हम्म। हम्म।
ज़ाहिर है ओवर शेडो किया जो है जो रशियन अटैक ऑन यूक्रेन।
ठीक है, खबर आपका पॉइंट आ गया। यानी।